करनाटक विदाहनस भाग की दोसो चौबिस सेटोंपर रुजहान आचुके हैं और रुजहानों में कॉंग्रिस ने बहुमत कांकरा बार कर लिया है कॉंग्रिस को बहुमत में चुका है और भाचप और जेडियस के हाद जो हार लगी है आपको बता दे कि KARनातिक विदासभा चुनाव में जो वोटिन्ग है वो 10 म泉 को हुई थी और 13 म泉 यानि कि आज जो है वो काउंटिंग फिर काउंटिंग में ये साफ हो चुका है कि करनातिक में जो है वो कांग्रिस की सर्कार बढने जारी आपको बता दें कि कॉंग्रेस में काउंटिंग के बाद जो रुजहान आया है इलक्षिन कमिशन के ओर से जो रुजहान सामने आया है उसमें कॉंग्रेस को बढ़त मिली है रुजहानों में कॉंग्रेस को बढ़त मिली है और इससे कॉंग्रेस में जशन का महाल जो है वो पैदा हो चुका है सु जो है वो बायूसी लगी है लेकिन कॉंग्रिस में कॉंग्रिस में रुजानों के बाद जशन का महाल शुरू हो चुका है जहां कॉंग्रिस का रियाले में नेता एकथे हो चुके हैं आपको तस्वीरों में दिखाएंगे क्या खिसकार किस तरीके से जो है कॉंग्रिस नेता आपने खुशी जाहिर कर रहे हैं करनाटक में कॉंग्रिस नेताओं में खुशी की लहर दोड़ चुकी है करनाटक की जनता ने जो है वो सत्ता की चाबी करनाटक की जनता ने सत्ता की चाबी जो है वो कॉंग्रिस की जनता ने सत्ता की चाबी जो है वो कॉंग्रिस के हाथ दे के लिए एड़ी चोटी का प्यास किया लेकिन जो करनाटे की जनता है वो कॉंग्रिस के दावों और वादों से खुश हुई और ऐसे में सत्ता की चाबी सत्ता काता जो है वो कॉंग्रिस की हाथ में करनाटे की जनता ने थमा दिया आपको बता दें कि सुबह 8 बजे से जो है क किसी तरह की कोई भी हिंसा ना हो कोई भी जो वहां पर अन्हूनी ना हो इसके लिए वहां पर जो है वो कड़ी सुरक्षा विस्था के बीश में जो है वो काउंटिंग जा रही और रुजहान अब तक इलेक्शन कमिशन के ओर से यह सामने आए है कि कॉंग्रिस बढ़त कर यह कॉंग्रिस को बहुमत मिल चुका है और यह साफ हो चुका है करीब करीब तस्वीर जो है वो साफ हो चुकी है कि करनातक में कॉंग्रिस की सरकार बनेगी सत्ता का ताच जो है जो राजनीतिक जो है वो जो सत्ता का ताच है करनातक की राजनीति में जो है वो कॉंग्रिस सी काश करेगी और कॉंग्रेस के चाबे कॉंग्रेस पर करनाता के जनता ने एक बार विश्वास जटाया है आपको बता दें कि नतीजे जो इलेक्शन कमिशन के ओर से रुजहान सामने आये हैं उसमें ये सामने आ रहा है कि कॉंग्रेस बढ़त पर है कॉंग्रेस को बहुमत मिल आगे चल रही है जिया भाशपा सरकार के कई कैबिनिट मंत्रे पेच्छे चल रहे हैं और बैंगलोरू में भी भाशपा पिछड़ गई है वहीं जेडियास की बात की जाए तो जेडियास के एवल 22 सीटों पर ही आगे है और राज्य भर में 36 केंद्रों में मतगणना में जु नाम के बारे में एक स्पष्ट तस्वीर जो है वो करीब-करीब स्पष्ट हो चुकी है और राज्य में 224 सदस्य विधान सभास सीटों के लिए 10 मई को चुनाव में 73.9 प्रतीशत का रिकॉर्ड जो है वो मतदान धर्श क्या गया था आज करनाटक के लिए क्याती हासिक द सेटों पर जो है वो 73.9 प्रतीशत जो है वो वोटिंग हुई थी और आपको बता दें कि जो रुझान सामने आए हैं इसके बाद जो कांग्रेस करनाटक कांग्रेस प्रमूख डीके शिव कुमार जो है वो कांग्रेस की जीत के बाद भावुक हो गया उन्होंने कहा कि मैं सब्सक्राइब गया चुने का परदाफाश की है युद्र दिने राहल गांधी और प्रियंका गांधी जीट्राइब का इश्वासन दिया था किस तरह से कॉंग्रिस में जशन का महौल है, कॉंग्रिस में खुशी की लहा दोड़ गई है, कॉंग्रिस की जीत के बाद, जैसे ही इलेक्शन कमिशन की और से रुजहान सामने आए है, कॉंग्रिस में जीत का जशन जो है, वो मनाया जा रहा हो भी ना क्यों, जी हां, आखिर कार्णात की जंताने कांग्रेस पर विश्वास जताए है कांग्रेस को जीत हासिल करवाई है यह बड़ी ख़बर है कि करणातक में एलेक्षन कमिशन के और से जुरू जहान सामने आए है उनमें कांग्रेस को बहुमत नेरता हुआ दिख रहा है और भाषपा और जेडिया जो लोगों ने जो है अपने वोट की आहूती दी थी चुनावी महायग्यों में 73.9 प्रतिश्यत लोगों ने अपना वोट डाला था इस बार चुनाव में कुल 2615 उम्मिद्वारों ने अपनी किस्मत आजमाई और करनाटक में जो है वो कॉंग्रेस को बहुमत मिलता दिख रहा ह है रुजहान सामने आ चुके हैं करीब करीब तस्वीर ये साफ हो चुकी है कि अब करनाटक में जो है वो कॉंग्रेस ही सत्ता संभालेगी सत्ता कीचाबी सत्ता का ताज कॉंग्रेस के हाथ लगेगा और आपको बता दें कि इस बार चुनाव में कुल 2615 उमीदवार जो है वो उतरे थी और इन उमीदवारों ने अपने किसमत आजमाई थी और एवियम में जो क्रत्याशियों की किसमत 10 मई को कैद हो गई थी वो आज खुली है और अब ये सामने जो है तस्वीर सामने आ चुकी ह है कि कांग्रिस की सरकार करनाटक में बनने जा रही है करनाटक में कांग्रिस जो है वो किंग बनी है और बहुमत कांगडा पार कर लिया है कांग्रिस की पकड़ मजबूत है और भाजपा जीडियास को नुकसान हुआ है रुजहानों के बाद कांग्रिस में जशन का महाल है तस्वीर आप देख सकते हैं कि आखिरकार किस तरीके से कांग्रिस में जशन का महाल है कांग्रिस खारे करता हुश्च से फूले नहीं समा रहे और 224 विधान सभा सेटों के रुजहान आ जाए हैं और कांग्रिस की जीत जो है वो एक तरह से कहा जा सकता है कि करीब करीब कांग्रिस की जीत हो चुकि है क्योंकि कांग्रिस ने बहुमत कांगरा पार कर लिया है आपको बता जेते हैं कि करनाटक के लिए आज एक एतिहासिक दिन है क्योंकि देखिए करनाटक की जनता जो है वो बेस्बरी से इंतजार कर रही थी इस दिन का ये जानने के लिए कि आखिरकार करनाटक में किस राजिनीतिक दलका राज होगा और करनाटक में सत्ता की चाब लेकिन कॉंग्रिस में खूशी किला रहा किके है और कारेकर्टा और समर्थक जो है वो जशन बाइस सीटों पर आगे हैं राज़े भर में 36 के इंद्रों में मदगना की रुजहान आगे हैं और चुनावी अधिकारियं को परणाम के बारे में एक स्पाश्च तस्वीर जो है वो सामने आ चुकी है राज़े की 224 सदासी विधान सभा के लिए 10 मई को चुनाव हुआ था और इस दोरां 73.1 प्रतिशत लोगों ने जो है वो डाला था आपको बता दे कि करनाते कांगरिस प्रमुख डीके शिव कुमार कांगरिस की जीत के बाद भावुख हो गए हैं और उन्होंने ये कहा कि मैं अपने कारे करता हूँ और अपनी पार्टी को निताओं को अपनी जीत का श्र देता हूं जिन्होंने इतनी महनत किये और लोगों ने जूट का परदा फाश किया है। ये बही कहा कि मैंने राहूल गांधी सौनिय गांधी को जीत का श्वासन दिया था जब सौनिय गांधी मुझ से जि जेल में मिलना ही थी तब मैंने पढ़स मुझ पर खबर है कि अब करनातक में ये साफ हो चुका है कि जो कांग्रेस है वही सत्ता की डोर संभालेगी और जो सत्ता का आच है वह कांग्रेस के सर सचेगा पर पर के अपडेट के लिए अब जूरे रही है स्काइड न्यूस के साथ